Hello guys, welcome back to my channel. ये video class six, seven, eight, nine class तक के बच्चों के लिए है। इसमें मैं आज आप लोगों को इंग्लिश में formal letter लिखना सिखाऊंगी, जैसे हिंदी में हम औपचारिक पत्र भी बोलते हैं। तो सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन को रीड करेंगे word to word. Write an application to the principal. School के प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखनी है ऑफ your school. Request करते हुए चेंज your section, कि वो आपका सेक्शन चेंज कर दें। स्टार्ट करते हैं। तो ये सारा मेथड आप एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड से लिखना शुरू करेंगे। जैसे यहाँ लिखा गया है पुलीमुदु जंक्शन त्रिवेंद्रम केरला, यानी एड्रेस लिखा गया है। बेसिकली आप अपने स्कूल का एड्रेस को यहाँ लिखेंगे। याद रखेंगे सभी बच्चे, स्कूल का एड्रेस लिखा जाएगा। एक लाइन छोड़ते हुए डेट हमेशा याद रखनी है, आज की डलेगी जो भी आज की डेट होगी। जैसे आज 19 फरवरी है तो मैं फाइव की जगह 19 लिखूंगी, जून की जगह फरवरी, फरवरी स्टूडेंट्स पूरा लिखा जाएगा F E B R U A R Y, comma डालते हुए 2023 लिख करके छोड़ देंगे। आप भी अपने एग्जाम में इसी रूल को फॉलो करेंगे। इसके बाद स्टूडेंट्स एक लाइन छोड़ते हुए the principal, एक लाइन छोड़ते हुए स्कूल का नाम, जो भी आपके स्कूल का नाम है यहाँ वो लिखा जाएगा। ध्यान से सुनेंगे सभी बच्चे। जैसे यहाँ लिखा गया है गवर्नमेंट बॉयज सर्वोदय स्कूल। अब इसका एड्रेस लिखा गया है यहाँ पर त्रिवेंद्रम केरला। आप अपना एड्रेस पुट करेंगे, अपने स्कूल का नाम पुट करेंगे। इसके बाद एक लाइन छोड़ते हुए सर लिखेंगे, कॉमा डालते हुए कॉपी की एक लाइन छोड़ते हुए लेटर को लिखना शुरू करेंगे, जैसे यहाँ लिखा गया है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग बताएंगे I am a student of ninth of your school, कि मैं आपके स्कूल का नाइन्थ का स्टूडेंट हूँ। I shall feel oblige, यानी मुझे अच्छा लगेगा, if you allow me to change, अगर आप अलाउ करते हैं चेंज my section, आप अलाउ करते हैं सेक्शन के चेंज के लिए from A to B, A से बी सेक्शन में। This change will help me in many ways, तो ये जो चेंज है वो मेरी कई तरीके से मदद, यानी मेरी काफ़ी वे से हेल्प करेगा। अब एक लाइन छोड़ते हुए लिखा जाएगा मेनी ऑफ my friends, जो मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं वो मेरे पड़ोसी हैं, are my neighbours, they read in section B, जो सेक्शन बी में स्टडी करते हैं, जो पढ़ते हैं। If I am transfer to B section, अगर मेरा ट्रांसफ़र हो जाता है बी सेक्शन में, तो we shall all be together, तो हम सब साथ में रहेंगे।
Then we shall be doing our homework इसके साथ हम अपना होमवर्क भी साथ में करेंगे। टुगेदर मीन्स साथ में एंड हेल्प वन अदर और एक दूसरे की मदद भी करेंगे। That why इसलिए I shall be able to do better in my studies और मैं अपने स्टडीज़ में पढ़ाई लिखाई में और भी बेहतर बन जाऊँगा या बन जाऊँगी। इसके बाद स्टूडेंट्स एक लाइन छोड़ते हुए लिखा जाएगा कि आप प्रिंसिपल से क्या होप, क्या आशा रखते हैं। जैसे यहाँ लिखा गया है I am sure यानी मैं पूरी तरीके से श्योर हूँ दैट यू विल अलाउ कि आप अलाउ करेंगे मी दिस चेंज इस चेंज के लिए, इस बदलाव के लिए। अब एक लाइन छोड़ते हुए लिखा जाएगा योर्स ओबिडेंटली जो हर इन जो हर formal letter में कॉमन रहता है। एक लाइन छोड़ते हुए अपना नाम लिखा जाएगा, जैसे यहाँ लिखा गया है सोहिल चौहान। आप कोई भी नाम या अपना नाम लिख के छोड़ सकते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ नाम लिखना कंपलसरी है। आप यहाँ खुद का नाम लिखते हैं, अपना नाम। तो यहाँ से लेटर होता है complete. Thanks for watching and best of luck for your exam.